दोस्तों नमस्कार, स्वागत है दोस्तों आपका हमारे इस चैनल में। आज की जो क्लास है वह Current Affairs से रिलेटेड है। इसमें अक्टूबर मंथ की जो स्टार्टिंग फिफ्टीन डेज़ हैं उनके सभी जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं Current Affairs के उन सभी को कवर करेंगे। और ये क्वेश्चन सभी वन लाइनर फॉर्मेट में होंगे, जिससे कि आपको पेपर के एग्जाम के समय पर क्विक रिवीजन करने में ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को। पहला क्वेश्चन है, ये टोटल नाइन्टी क्वेश्चन होंगे और ये वीडियो अक्टूबर जो है वो दो पार्ट में आएगी। पार्ट वन जो है वो एक अक्टूबर से पंद्रह अक्टूबर तक के Current Affairs के क्वेश्चंस को कवर करेंगे और पार्ट टू में नेक्स्ट फिफ्टीन डेज़ के क्वेश्चंस को हम कवर करेंगे। तो बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं हम अपने क्लास की। तो क्वेश्चन नंबर वन है, संयुक्त राष्ट्र महासभा के अठहत्तरवें सत्र को भारत की ओर से किसने संबोधित किया है? तो संबोधित किया एस जयशंकर। संयुक्त राष्ट्र महासभा के अठहत्तरवें सत्र को भारत की ओर से किसने संबोधित किया है? तो किया है हमारे विदेश मंत्री एस जयशंकर ने। क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी भारतीय कंपनी ने भूकंप चेतावनी शुरू करने जा रही है? कौन सी भारतीय कंपनी भूकंप चेतावनी शुरू करने जा रही है? तो गूगल। गूगल जो भारतीय कंपनी है भूकंप चेतावनी शुरू करने जा रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व हृदय दिवस कब मनाया जाता है? विश्व हृदय दिवस कब मनाया जाता है? कब मनाया जाता है? उनतीस सितंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय टेनिस खिलाड़ी को 2024 टेनिस हॉल ऑफ फेम के लिए नामांकित किया गया है? किस भारतीय टेनिस खिलाड़ी को 2024 टेनिस हॉल ऑफ फेम के लिए नामांकित किया गया है? तो लिएंडर पेस को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, H D F C bank के प्रबंध निदेशक कौन है जिन्हें आर बी आई के द्वारा पुनर्नियुक्त किया गया है? वो हैं शशिधरन जगदीशन। शशिधरन जगदीशन को ही हाल ही में आरबीआई ने द्वारा से पुनर्नियुक्त किया है। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2023 रैंकिंग में भारत किस स्थान पर है? तो भारत की जो पोजीशन है वो कितनी है? चालीसवीं। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2023 रैंकिंग में भारत चालीसवें स्थान पर है। वर्ल्ड टैलेंट रैंकिंग रिपोर्ट 2023 के अनुसार भारत किस स्थान पर रहा है? वर्ल्ड टैलेंट रैंकिंग में भारत की जो पोजीशन रही है वो छप्पनवीं पोजीशन पर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सतत अपशिष्ट प्रबंधन के लिए भारत का पहला पॉलीथीन कचरा बैंक शुरू किया गया है। ये किस राज्य से शुरू किया गया? उत्तराखंड। उत्तराखंड में सतत अपशिष्ट प्रबंधन के लिए भारत का पहला पॉलीथीन कचरा बैंक शुरू किया गया है। पहली वैश्विक हल्दी सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया जा रहा है?
मुंबई में। तो मुंबई में पहली वैश्विक हल्दी सम्मेलन का आयोजन किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में हरित क्रांति के जनक कहे जाने वाले किस वैज्ञानिक का निधन हुआ है? भारत में हरित क्रांति के जनक कहे जाने वाले किस वैज्ञानिक का निधन हुआ है? तो M S Swaminathan. Next question है, प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के नए चेयरमैन कौन बने हैं? जो पीटीआई है, प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के नए चेयरमैन बने हैं K N Shanta Kumar. Next question है, कैमूर जिले में राज्य का दूसरा बाघ अभ्यारण्य स्थापित किया जा रहा है। तो क्वेश्चन, कैमूर जिले में राज्य का दूसरा बाघ अभ्यारण्य स्थापित किया जा रहा है, तो कैमूर जिला किस राज्य में है? बिहार में। नेक्स्ट क्वेश्चन, चर्चा में रही स्वाति नायक ने कौन सा पुरस्कार जीता है? स्वाति नायक ने कौन सा पुरस्कार जीता है? तो नॉर्मन ई बोरलांग पुरस्कार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कार कंपनी ने 2024 तक डीजल कारों का उत्पादन बंद करने का निर्णय लिया है? किस कंपनी ने 2024 तक डीजल कारों का उत्पादन बंद करने का निर्णय लिया है? तो वह आंसर है वोल्वो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाइम्स हायर एजुकेशन द्वारा जारी वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2024 में कौन शीर्ष पर है? तो है Oxford university. Times higher education द्वारा जारी वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2024 में कौन सी यूनिवर्सिटी टॉप पर है? टॉपर है तो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी। कौन सा राज्य दूसरी राष्ट्रीय टाइक्वांडो चैंपियनशिप की मेजबानी करेगा? तो उत्तर प्रदेश। दूसरी राष्ट्रीय टाइक्वांडो चैंपियनशिप की मेजबानी उत्तर प्रदेश करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मंत्रालय द्वारा ट्रैवल फॉर लाइफ कार्यक्रम लॉन्च किया गया है? तो वह है पर्यटन मंत्रालय, मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म। किस मंत्रालय द्वारा ट्रैवल फॉर लाइफ कार्यक्रम लॉन्च किया गया है? तो पर्यटन मंत्रालय द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में कौन शीर्ष पर रहा है? ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में कौन शीर्ष पर रहा है? तो स्विट्जरलैंड। यूएनएफपीए की रिपोर्ट के अनुसार किस देश में 2050 तक बुजुर्गों की आबादी 20% हो जाएगी? यूएनएफपीए की रिपोर्ट के अनुसार किस देश में 2050 तक बुजुर्गों की आबादी 20% हो जाएगी? तो आंसर है भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोर्टीन्थ ग्लोबल स्किल समिट कहाँ आयोजित की गई है? चौदहवीं ग्लोबल स्किल समिट है वो किस स्टेट में आयोजित की गई है? दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस कब मनाया जाता है? प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस कब मनाया जाता है? तो एक अक्टूबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में सीबीडीटी के अध्यक्ष कौन हैं जिनका हाल ही में कार्यालय बढ़ाया गया है?
वर्तमान में सीबीडीटी के अध्यक्ष कौन हैं जिनका हाल ही में कार्यालय बढ़ाया गया है? तो आंसर होगा नितिन गुप्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस स्थान पर दुनिया के सबसे अधिक ऊंचाई पर फैशन शो का रिकॉर्ड बनाया है? कुछ किस स्थान पर दुनिया के सबसे अधिक ऊंचाई पर फैशन शो का रिकॉर्ड बनाया तो वह लद्दाख। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मालदीव के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो है मोहम्मद मुइजू। मोहम्मद मुइजू जो है वो मालदीव के नए राष्ट्रपति बने हैं। यूपीएस नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूपीएससी के सदस्य के रूप में पद और गोपनीयता की शपथ किसने ली है? तो डॉक्टर दिनेश दास। यूपीएससी के सदस्य के रूप में पद और गोपनीयता की शपथ किसने ली है? Doctor Dinesh Das. T twenty international cricket में सबसे तेज अर्धशतक का रिकॉर्ड किस खिलाड़ी ने बनाया है? आंसर है दीपेंद्र सिंह एरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ऑस्कर 2024 के लिए भारत की ऑफिशियल एंट्री के रूप में किस फिल्म को नामित किया गया है? मतलब ऑस्कर 2024 के लिए भारत की ऑफिशियल एंट्री के रूप में किस फिल्म को नामित किया गया है? तो दो हज़ार फिल्म का नाम है 2018 everyone is the hero. Next question है, किस देश ने सैन्य उपग्रह नूर तीन लॉन्च किया है? नूर तीन जो सैन्य उपग्रह है किस देश ने लॉन्च किया है? तो आंसर है ईरान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वच्छ भारत मिशन 2.0 के तहत किस राज्य ने 100 परसेंट ओडीएफ प्लस कवरेज हासिल कर लिया है? स्वच्छ भारत मिशन 2.0 के तहत किस राज्य ने 100 परसेंट ओडीएफ प्लस कवरेज हासिल कर लिया है? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश। पैट 46 एंजाइम का संबंध किससे है? पैट 46 एंजाइम का संबंध किससे है? ये plastic bottle destruction. Next question है, प्रधानमंत्री मोदी ने किस राज्य में 800 मेगावाट की रामागुंडम एनटीपीसी परियोजना का उद्घाटन किया है? तो आंसर है तेलंगाना। प्रधानमंत्री मोदी ने किस राज्य में 800 मेगावाट की रामागुंडम एनटीपीसी परियोजना का उद्घाटन किया है? तो तेलंगाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एचपी और कौन सी कंपनी मिलकर भारत में क्रोमबुक का निर्माण करेंगी? एचपी और कौन सी कंपनी मिलकर भारत में क्रोमबुक का निर्माण करेंगी? आंसर है गूगल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में भारत का पहला कार्टोग्राफिक म्यूजियम का उद्घाटन किया गया है? किस राज्य में भारत का पहला कार्टोग्राफिक म्यूजियम का उद्घाटन किया गया? तो उत्तराखंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की किस टेबल टेनिस महिला युगल जोड़ी ने 19वें एशियाई खेलों में कांस्य पदक जीता है? भारत की किस टेबल टेनिस महिला युगल जोड़ी ने 19वें एशियाई खेलों में कांस्य पदक जीता है? तो आंसर है अहिका मुखर्जी और सुतीर्था सुतीर्था मुखर्जी। अहिका मुखर्जी और सुतीर्था मुखर्जी, इन्होंने टेबल टेनिस महिला युगल जोड़ी ने 19 एशियन खेलों में कांस्य पदक जीता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुब्रोतो कप अंडर 14 टूर्नामेंट के बासठवें संस्करण का आयोजन कहाँ किया जाएगा? किसका? सुब्रतो कप अंडर 14 टूर्नामेंट के बासठवें संस्करण का आयोजन बेंगलोर में किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2023 के लिए सबसे मूल्यवान भारतीय ब्रांड कौन बना है? 2023 के लिए सबसे मूल्यवान भारतीय ब्रांड कौन बना है? तो Tata consultancy service. Next question है, सुंदरबन क्लाइमेट इम्पैक्ट को उजागर करने के लिए भारत और किस देश के साथ समझौता हुआ है? सुंदरबन क्लाइमेट इम्पैक्ट को उजागर करने के लिए भारत और किस देश के साथ समझौता हुआ है? तो बांग्लादेश और भारत के साथ ये समझौता हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और किस देश के बीच संप्रति मिलिट्री एक्सरसाइज का आयोजन किया गया है? तो संप्रति मिलिट्री एक्सरसाइज का आयोजन भारत और किस देश के बीच किया गया है? तो बांग्लादेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की सबसे बड़ी प्रतिमा का अनावरण किस देश में किया जाएगा? तो आंसर होगा अमेरिका। अमेरिका में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की सबसे बड़ी मूर्ति लगाई जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी जयंती 2023 की थीम क्या थी? गांधी जयंती की 2023 की जो थीम थी वो एक तारीख एक घंटा एक साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीमा सड़क संगठन मतलब बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के प्रमुख पद पर किसे नियुक्त किया गया है? तो आंसर होगा रघु श्रीनिवासन। रघु श्रीनिवासन को बीआरओ का प्रमुख नियुक्ति किया गया है। जाति आधारित गणना के आंकड़े जारी करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बना है? जाति आधारित गणना के आंकड़े जारी करने वाला देश का पहला राज्य बिहार बन गया है। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, 42 क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली वाटर यूनिवर्सिटी कहाँ खुलने जा रही है? भारत की पहली वाटर यूनिवर्सिटी कहाँ खुलने जा रही है? तो उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य या यूटी के पश्मीना उत्पादन उत्पाद को जीआई टैग मिला है? तो वैसे ही पता है जो पश्मीना शॉल्स होती हैं वो ज़्यादातर कहाँ से मिलती हैं? पाई जाती हैं जम्मू कश्मीर में, और हाल ही में से एक जीआई टैग का दर्जा मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व पशु कल्याण दिवस कब मनाया जाता है? विश्व पशु कल्याण दिवस कब मनाया जाता है? 4 अक्टूबर को। ग्लोबल इंडियन अवार्ड पाने वाली पहली महिला कौन बनी है? ग्लोबल इंडियन अवार्ड पाने वाली पहली महिला कौन बनी है? तो आंसर है सुधा मूर्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियन गेम्स 2023 में भाला फेंक स्पर्धा में गोल्ड मेडल जीता है। एशियन गेम्स 2023 में भाला फेंक स्पर्धा में गोल्ड मेडल जीता है। आंसर है नीरज चोपड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और किस देश ने सोशल सिक्योरिटी एग्रीमेंट पर हस्ताक्षर किए हैं?
सोशल सिक्योरिटी एग्रीमेंट पर भारत और किस देश के बीच, बीच में हस्ताक्षर हुए हैं? तो अर्जेंटीना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व सड़क कांग्रेस का आयोजन कहाँ हुआ है? विश्व सड़क कांग्रेस का आयोजन कहाँ हुआ है? तो प्राग में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियन गेम्स 2023 में जेवलिन थ्रो में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनी है अन्नू रानी। एशियन गेम्स 2023 में जेवलिन थ्रो में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनी है अन्नू रानी। दोस्तों अब तक हम 50 क्वेश्चंस कवर कर चुके हैं और 40 क्वेश्चन अभी हमारे बचे हुए हैं। तो टोटल इस वीडियो में 90 क्वेश्चंस होंगे और ये क्वेश्चन एकदम पेपर ओरिएंटेड है, इसमें कोई ज़्यादा अलग से नहीं है। जो महत्वपूर्ण है, जिनसे क्वेश्चन जो है वो 92% चांस रहते हैं कि क्वेश्चन यहीं से आएंगे। तो आपको कैसा लग रहा है हमारा सेशन, लाइक करें, शेयर करें और शेयर सब्सक्राइब जरूर करें हमारे चैनल को। नेक्स्ट क्वेश्चन है 51, आईसीसी में किसे पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023 के ग्लोबल एम्बेसडर के रूप में नामित किया गया है? आईसीसी में किसे पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023 के ग्लोबल एम्बेसडर के रूप में नामित किया गया है? तो सचिन तेंदुलकर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साहित्य में नोबेल पुरस्कार 2023 के लिए किसे चुना गया है? तो आंसर है जॉन फासे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीएम स्वनिधि योजना, पीएम स्वनिधि योजना के कितने स्ट्रीट वेंडर्स को कवर करने का लक्ष्य हासिल किया है? तो कितने? 50 लाख स्ट्रीट वेंडर्स को कवर करने का लक्ष्य हासिल किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनाथ बच्चों के लिए योजना बनाने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? अनाथ बच्चों के लिए योजना बनाने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? तो आंसर होगा हिमाचल प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में एनएमडीसी के ग्रीनफील्ड स्टील प्लांट को राष्ट्र को समर्पित किया गया है? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा जो एनएमडीसी के ग्रीनफील्ड स्टील प्लांट है वो छत्तीसगढ़ में लगाया है, उसका उद्घाटन किया है। भारत के पहले सोलर रूफ साइकिलिंग ट्रैक का उद्घाटन कहाँ किया गया है? भारत के पहले सोलर रूफ साइकिलिंग ट्रैक का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो आंसर है हैदराबाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेशनल डॉल्फिन डे कब मनाया जाता है? नेशनल डॉल्फिन डे कब मनाया जाता है? आंसर फाइव, पाँच अक्टूबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने दक्षिण पूर्व एशिया की पहली हाई स्पीड रेलवे बस का उद्घाटन किया है? किस देश ने दक्षिण पूर्व एशिया, साउथ ईस्ट एशिया की पहली हाई स्पीड रेलवे बस का उद्घाटन किया है? तो इंडोनेशिया ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शास्त्र 2023 रामानुजन पुरस्कार के लिए किसे चुना गया है? शास्त्र 2023 रामानुजन पुरस्कार के लिए किसे चुना गया है? तो आंसर होगा रुई किसियांग झांग को।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, जेएनयू द्वारा डॉक्टरेट की मानक उपाधि प्राप्त करने वाली पहली महिला बनी है सामिया सुलह हसन। अब आपको ये बताना है कि सामिया सुलह हसन किस कंट्री की प्रेसिडेंट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेडिग्री इंडिया ने अपना भारतीय ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया है? पेडिग्री ने अपना भारतीय ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया? तो वरुण धवन को। अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? तो आंसर है ग्यारह अक्टूबर को। समक्का और सरक्का जो केंद्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय किस राज्य में है? तेलंगाना में। यूपी का पहला सौर शहर कौन बनने जा रहा है? यूपी का पहला सौर शहर कौन बनने जा रहा है? तो अयोध्या। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भील के निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? भील के निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो बानी वर्मा को। किस राज्य द्वारा गंगा डॉल्फिन को राज्य जलीय जीव घोषित किया गया है? किस राज्य द्वारा गंगा डॉल्फिन को राज्य जलीय जीव घोषित किया गया है? तो आंसर है उत्तर प्रदेश द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय लता मंगेशकर सम्मान 2022-23 से किसे सम्मानित किया गया है? तो आंसर होगा उत्तम सिंह को। तो राष्ट्रीय लता मंगेशकर सम्मान 2022-23 से किसे सम्मानित किया गया? उत्तम सिंह को। किस पुरुष, पुरुष युगल जोड़ी ने बीडब्ल्यूएफ रैंकिंग में पहला स्थान हासिल किया है? तो सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलवायु परिवर्तन से जुड़े स्पिनोजा पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? जलवायु परिवर्तन से जुड़े स्पिनोजा पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो आंसर है ज्योति गुप्ता को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरकार सरकारी नौकरी में महिलाओं के लिए 35% आरक्षण किस राज्य ने प्रारंभ किया है? सरकारी नौकरी में महिलाओं के लिए 35% आरक्षण किस राज्य ने प्रारंभ किया है? तो आंसर है मध्य प्रदेश ने महिलाओं के लिए सरकारी नौकरी में 35% आरक्षण का प्रावधान जो है वो प्रारंभ किया है। वायु सेना दिवस कब मनाया जाता है? एयरफोर्स डे कब मनाया जाता है? तो 8 अक्टूबर को। जियो मार्ट का नया ब्रांड एम्बेसडर किसे चुना गया है? जियो मार्ट का नया ब्रांड एम्बेसडर किसे चुना गया है? तो महेंद्र सिंह धोनी को। किस राज्य के कलारी को जीआई टैग प्रदान किया गया है? जम्मू कश्मीर। तो कलारी जो है वो किस राज्य की है जिसे जीआई टैग प्रदान किया गया है? वो है जम्मू कश्मीर की। शांति नोबेल पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? शांति नोबेल पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया? तो नरगिस मोहम्मदी को। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम।
उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ रेलवे स्टेशन का नया नाम, उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर एक नया नाम रखा गया है, उसका ना, आंसर है माँ Bela Devi Dham Pratapgarh junction. Next question है, बिहार के बाद किस राज्य में जातीय जनगणना करने की घोषणा की है? तो बिहार पहला राज्य है जिसने जातीय जनगणना कराई है और उसके बाद जो दूसरा राज्य है वो है राजस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियन गेम्स 2023 में सर्वाधिक सर्वाधिक मेडल किस देश ने जीते हैं? अभी जो चाइना में हुए हैं एशियन गेम्स, उसमें सबसे ज़्यादा है वो चीन ने ही जीते हैं और इसमें भारत ने जो है वो 107 मेडल जीते हैं। प्रोजेक्ट उद्भव का संबंध किससे है? तो भारतीय सेना से, इंडियन आर्मी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के पहले सोलर रूफ साइकिलिंग ट्रैक का क्या नाम है? जो अभी हमने देखा था, हैदराबाद में यहाँ शुरुआत हुई है। ये भारत में पहले सोलर रूफ साइकिलिंग ट्रैक का क्या नाम है? हेल्थ वे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और किस देश के बीच क्रूज सर्विस की शुरुआत की जाएगी? भारत और किस देश के बीच क्रूज सर्विस की शुरुआत की जाएगी? तो श्रीलंका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय किशोर कुमार सम्मान 2022-23 से किसे सम्मानित किया गया है? राष्ट्रीय किशोर कुमार सम्मान 2022-23 से किसे सम्मानित किया गया है? तो आंसर है धर्मेंद्र कुमार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश द्वारा म्यूरा वन रॉकेट लॉन्च किया गया है? किस देश द्वारा म्यूरा वन रॉकेट लॉन्च किया गया है? तो म्यूरा वन जो रॉकेट लॉन्च किया गया है स्पेन के द्वारा किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नोकिया ने सिक्स जी लैब का उद्घाटन कहाँ किया है? नोकिया ने सिक्स जी लैब का उद्घाटन कहाँ किया है? तो आंसर होगा बेंगलोर में। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोलहवीं राष्ट्रीय कृषि विज्ञान कांग्रेस का आयोजन कहाँ किया गया? सोलहवीं राष्ट्रीय कृषि विज्ञान कांग्रेस का आयोजन कहाँ किया गया? केरल में। विश्व डाक दिवस कब मनाया जाता है? विश्व डाक दिवस कब मनाया जाता है? तो 9 अक्टूबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Asia Pacific Institute for Broadcasting Development के अध्यक्ष के रूप में किस देश को चुना गया है? Asia Pacific Institute for Broadcasting Development के अध्यक्ष के रूप में किस देश को चुना गया है? भारत को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वनडे विश्व कप में सबसे तेज 1000 रन बनाने का नया रिकॉर्ड किस खिलाड़ी ने बनाया है? वनडे विश्व कप में सबसे तेज 1000 रन बनाने का रिकॉर्ड, नया रिकॉर्ड किस खिलाड़ी ने बनाया है? तो आंसर है डेविड वार्नर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौबीसवीं मध्य क्षेत्रीय परिषद बैठक कहाँ हुई है? चौबीसवीं मध्य क्षेत्रीय परिषद बैठक कहाँ हुई है? तो उत्तराखंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंद महासागर रिम एसोसिएशन का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? हिंद महासागर रिम एसोसिएशन का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? आंसर है श्रीलंका।
भारत ने इजराइल से निकालने के लिए कौन सा ऑपरेशन चलाया है? भारत ने इजराइल से निकालने के लिए कौन सा ऑपरेशन चलाया है? तो ऑपरेशन अजय। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सर्वाधिक छक्के का रिकॉर्ड किसने बनाया है? अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सर्वाधिक छक्के का रिकॉर्ड किसने बनाया है? तो आंसर है रोहित शर्मा। तो दोस्तों आज हमने कवर किए 91 क्वेश्चन कवर किए हैं। अब जो अगले 90 क्वेश्चन होंगे वो पार्ट टू वीडियो होगी, उस 16 अक्टूबर से लेकर मंथ के एंड इकतीस अक्टूबर तक की वीडियो होगी। तो इस पूरे अक्टूबर मंथ की हम दो दो पार्ट में कवर करेंगे। और ये वीडियो जो है वो बहुत ही ज़्यादा एकदम टू द पॉइंट बनाई गई है एग्ज़ाम से, वन लाइनर फॉर्मेट में है, जो आपको एग्ज़ाम, कोई भी एग्ज़ाम हो, वन डे एग्ज़ाम हो, चाहे वो एसएससी का हो, SSC GD का हो या कोई भी, उसमें आप एग्ज़ाम से पहले क्विक रिवीजन करने में ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगी। तो कैसी लगी आपको वीडियो हम कमेंट में ज़रूर बताएं। साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।